फंस गई Haryana में BJP सरकार, आ गया अविश्वास प्रस्ताव। BJP के Nayab Saini सरकार के पास नहीं है बहुमत, सदन में विश्वास मत पेश करने को तैयार नहीं थे Nayab Saini. मुश्किल में फंस गई है Haryana की BJP सरकार। विधानसभा में बहुमत परीक्षण से भागने की कोशिश कर रही BJP को चुनावों ने अब मुश्किल में फंसा दिया है। दरअसल Haryana विधानसभा में Nayab Saini विश्वास प्रस्ताव लाने को तैयार नहीं है, क्योंकि सरकार के पास बहुमत नहीं बचा है। कांग्रेस लगातार राज्यपाल से मांग कर रही है कि राज्यपाल सैनी से कहें कि वो सदन में विश्वास मत हासिल करे। तीन निर्दलीय विधायकों के समर्थन वापस ले जाने के बाद से राज्य विधानसभा के समीकरण बदल चुके हैं। सैनी सरकार के पास सदन में बहुमत नहीं बचा है और इसी के चलते Haryana की BJP सरकार सदन का सामना करने को तैयार नहीं दिखाई दे रही है। दरअसल Haryana की नब्बे सदस्यों वाली विधानसभा में इस समय अट्ठासी सदस्य हैं। रंजीत चौटाला के इस्तीफे और एक निर्दलीय विधायक की जान चली जाने के चलते दो सीटें खाली हैं और चुनाव आयोग की तरफ से साफ संकेत दे दिए गए हैं कि इन दो सीटों पर अब वो उपचुनाव नहीं कराएगा, क्योंकि पांच महीने में ही Haryana में विधानसभा चुनाव होने हैं। ऐसे में चुनाव आयोग यहां उपचुनाव कराने को तैयार नहीं है। अब बात विधानसभा के समीकरणों की करें तो सरकार में BJP के पास सिर्फ इकतालीस विधायक हैं और Haryana लोकहित पार्टी के गोपाल कांडा का वोट जोड़कर ये संख्या बयालीस होती है। एक निर्दलीय विधायक का भी साथ BJP को मिला हुआ है। ऐसे में सरकार के पास सिर्फ तैंतालीस विधायक हैं, जबकि बहुमत के लिए 45 विधायकों की जरूरत है। दूसरी तरफ विपक्षी खेमे की बात करें तो कांग्रेस के पास 30 और जननायक जनता पार्टी के पास 10 सीट हैं। आईएनएलडी का एक और चार निर्दलीय विधायक भी विपक्षी खेमे के साथ हैं, जिस कारण से विपक्ष के पास 45 विधायक हो जाते हैं। और इसी के चलते अभी तक Haryana के सीएम Nayab Singh Saini विधानसभा में विश्वास प्रस्ताव लाने को तैयार नहीं हो रहे हैं। यहां तक कि तीन महीने से Haryana विधानसभा की कोई बैठक भी नहीं हुई है और ना ही विधानसभा की बैठक बुलाने का कोई नोटिफिकेशन ही जारी किया गया है। लेकिन अब विपक्ष के पास सरकार के खिलाफ अपनी ताकत दिखाने का मौका मिल गया है, जिसमें वोटिंग भी होगी और ये तय हो जाएगा कि सैनी सरकार अल्पमत में आ गई है। दरअसल Haryana में कांग्रेस के राज्यसभा सदस्य दीपेंद्र हुड्डा इस बार रोहतक सीट से लोकसभा चुनाव लड़े थे और उन्होंने चुनाव में बड़ी जीत हासिल की है, जिसके बाद हुड्डा ने राज्यसभा की सीट से इस्तीफा दे दिया है। हुड्डा का राज्यसभा का कार्यकाल दो साल का बचा हुआ था। ऐसे में अब उनकी सीट पर राज्यसभा चुनाव होगा। राज्यसभा चुनावों में विधायक ही वोट डालते हैं। ऐसे में ये साफ है कि Nayab Singh Saini विधायकों के जिस शक्ति परीक्षण से बचने की कोशिश कर रहे थे, वो रणनीति अब फेल होती दिखाई दे रही है। राज्यसभा चुनावों में ये साफ हो जाएगा कि सैनी सरकार के पास कितने नंबर हैं। इस बीच विपक्षी दलों की तरफ से ये आरोप भी लगाए जा रहे हैं कि BJP विपक्षी विधायकों को खरीदने की कोशिश कर रही है।
लेकिन Haryana में विधानसभा के चुनाव पाँच महीने में ही हैं। ऐसे में विधायकों को अपने राजनीतिक भविष्य की चिंता दिखाई दे रही है। जिस तरह के चुनाव परिणाम हाल ही में लोकसभा चुनावों में Haryana में देखने को मिले हैं, उससे राज्य में कांग्रेस के अंदर उत्साह दिखाई दे रहा है। पंद्रह साल बाद राज्य में कांग्रेस ने 10 में से पाँच सीटें जीत ली। उसका वोट शेयर भी तेजी से बढ़ा है। इंडिया गठबंधन ने सैंतालीस प्रतिशत वोट हासिल किया है, जिसमें से कांग्रेस का वोट शेयर तैंतालीस प्रतिशत से ज्यादा है। इंडिया को Haryana में BJP से ज्यादा वोट मिला है। ऐसे में BJP के लिए दूसरे दलों के विधायकों को अपने पाले में करना मुश्किल दिखाई दे रहा है। साफ है, राज्यसभा चुनावों के बाद राज्य की BJP सरकार गिरना तय माना जा रहा है।